तो कैसे आप सब लोग, मैं पार्थ शर्मा आप सबका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल Classy Motors पे। आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ i20 N line। देख सकते हो कितनी स्पोर्ट्स लुक के अंदर ये गाड़ी मिल जाए, क्योंकि एक स्पोर्ट कार ही है समझ लो भाई, Hyundai की i20 N line series के अंदर। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट के अंदर आपको गाड़ी मिल जाती है। आगे देख सकते हो इतने अच्छे वाले प्रोजेक्टर हेडलैम्प, नीचे फॉग लैम्प मिल जाते हैं एलईडी वाला। बाकी एलॉय व्हील्स वगैरह आप देख ही सकते हो कितनी बेहतरीन गाड़ी लगती है। तो इसके टायर वगैरह देख सकते हो कितने अच्छे एलॉय है। इसकी टायर साइज की बात करें तो 195, 55, 16 इंच के एलॉय व्हील्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। बाकी लुक कुछ इस तरह की मिल जाती है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 एम एम का इसका ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाते हैं। और पीछे कुछ इस तरह की आपको लुक वगैरह मिल जाती है। मुझे आगे से इसकी लुक बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। बाकी इसके बाहर से बात करते हैं तो इसके इंजन भाई हज़ार सीसी का है, मतलब नौ सौ अट्ठानवे और एक सौ अट्ठारह बी एच पी की पावर देता है और 172 एन एम का टॉर्क। बाकी इसके अंदर सेवन स्पीड गियर शिफ्ट है, क्योंकि ये एन लाइन है, आप देख ही सकते हो कितनी अच्छी लुक है, स्पॉइलर वगैरह और ड्यूअल exhaust मिल जाती है आपको पीछे की ओर, जो सबसे बेहतरीन चीज़ है इस गाड़ी की। exhaust साउंड भी इसका बहुत ही अच्छा वाला है। तो बाकी बात करते हैं इसकी एक्स शोरूम प्राइस की, तो बारह लाख बारह हज़ार इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। और इसकी माइलेज की बात कर दूँ तो भाई माइलेज ये आपको 20 तक ही निकाल के दे देगी, लेकिन एक ही कमी है सिर्फ, ये थ्री सिलेंडर के अंदर आती है तो थोड़ा बहुत आपको ऐसा लगता है, लेकिन पावर की बिल्कुल कमी इसके अंदर नहीं है, क्योंकि ये टर्बो इंजन आता है इस गाड़ी के अंदर, इसलिए दौड़ेगी भाई। बाकी आज वीडियो अपलोड करो तो महाशिवरात्रि है, तो आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना भाई। तो चलो अब इसके इंटीरियर की बात करते हैं। तो बिल्कुल sports car वाला इंटीरियर आपको मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हो कुछ तरह के कंट्रोल मिल जाते हैं आपको, पावर विंडोज वगैरह के, चीट एंड लॉक सारी की सारी चीज़ें, और नीचे थोड़ी स्पेस मिल जाती है बॉटल वगैरह रखने के लिए। और यहाँ पे देख ही सकते हो कि गाड़ी के अंदर बैठते ही फील आ रही है, जो स्पोर्ट्स वाली कार होती है वही वाली स्टीयरिंग वगैरह देख लो आप, क्या ही चीज़ बना दी है Hyundai ने, दिल खोल के सारी की सारी चीज़ें दे दी है। इसके अंदर आप कितने सारे कंट्रोल मिल जाते हैं, स्टीयरिंग के अंदर पेडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं और एन लाइन का बैजिंग भी मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। क्या ही चाहिए और तो भाई बहुत ही अच्छी तरह स्टीयरिंग कंट्रोल्स वगैरह सारी की सारी चीज़ें मिल जाती है। डिजिटल डिस्प्ले है, लेकिन अभी बैटरी की प्रॉब्लम है, दिखाता हूँ। बाकी 10.25 इंच की आपको डिस्प्ले मिल जाती है, इसके अंदर एप्पल कारप्ले वगैरह सारी की सारी चीज़ें मिल जाती है। और एसी वेंट्स देख सकते हो क्या ही लुक के अंदर बनाए हुए। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी मुझे इसके पेडल शिफ्टर्स। बाकी देख ही सकते हो कुछ इस तरह के एक्सीलेटर ब्रेक मिल जाता है, जो रेसिंग गाड़ी वाला ही मिल जाता है। और पेडल शिफ्टर्स भाई मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है गाड़ी के अंदर, क्योंकि जो भगाने में मज़ा आती है ना वो उसी में ही आती है, ठीक है, क्योंकि बहुत महंगी कार के अंदर मिलता है वो सारी की सारी चीज़ें। बाकी कुछ इस तरह के ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी वगैरह सारी की सारी चीज़ें मिल जाती है। अंदर बैटरी नहीं है इसलिए थोड़ी देर के बाद मैं आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। और आज महाशिवरात्रि है तो सभी को हर हर महादेव कमेंट के अंदर ज़रूर लिख देना और महाशिवरात्रि हार्दिक शुभकामनाएं। बाकी साइड में ग्लव बॉक्स वगैरह सब कुछ इस तरह से आपको मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। और सीट्स तो भाई स्पोर्ट्स वाली दे दी गई है।
बाकी यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह का आर्मरेस्ट वगैरह मिल जाते हैं आपको इस गाड़ी के अंदर। और इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी वगैरह सारी की सारी चीज़ें मिल जाती है। और यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है और कुछ इस तरह की की आपको मिल जाती है Hyundai i20 N line की। और गियर शिफ्टर्स देख सकते हो सारे के सारे कुछ इस तरह के बनाए हुए एन का डिज़ाइन दिया है यहाँ पे और बहुत सारे ऑप्शन दे दिए गए हैं और दो कप होल्डर मिल जाते हैं यहाँ पे साइड में भी आपको। तो चलिए अब चलते हैं सीधा पीछे की ओर और पीछे का मैं आपको सारी की सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। बैटरी की प्रॉब्लम थी इसलिए अभी थोड़ी देर में मैं आपको डिस्प्ले दिखा दूंगा। और पीछे भी बाई दरवाज़ा खोलते ही इस तरह की कुछ डिज़ाइन वगैरह मिल जाती है। सीट्स की क्वालिटी देख सकते हो आप और रेड वाली बेजिंग सारी की सारी जगह पे लगाई हुई है। यहाँ पे पीछे एन लाइन का भी बेजिंग फिर से दे दी गया है। साइड में भी भाई कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है डिज़ाइन वगैरह और बोस के स्पीकर लगे हुए इस गाड़ी के अंदर। पीछे भी एसी वेंट्स मिल जाते हैं आपको और थोड़ी सी स्पेस कुछ थोड़ा सा सामान रखने के लिए और यूएसबी पोर्ट भी आपको मिल ही जाता है पीछे की ओर। यहाँ पे देख सकते हो बोस के स्पीकर है जो बिल्कुल ब्रांड के दिए गए हैं और कुछ स्पेस मिल जाती है। पीछे की ओर भी आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसके अंदर कप होल्डर नहीं मिलता है क्योंकि एक sports car की तरह ही बनाई गई गाड़ी है। तो कंफर्ट का तो पूरा ख्याल रखा है इन्होंने, तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। पीछे की सीट्स आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं अपनी गाड़ी के अंदर और आगे से कुछ इस तरह की लुक आपको मिल जाती है। मतलब पीछे बैठ के आप इस तरह से कुछ देख सकते हैं अपनी गाड़ी को, क्योंकि इसके अंदर सनरूफ भी आपको मिल जाता है। तो चलिए अब सीधा आपको पीछे जाके बूट स्पेस दिखा देता हूँ मैं। तो अगर डिस्प्ले स्टार्ट हो गए तो डिस्प्ले दिखा दूंगा, वरना आपको पीछे की बूट स्पेस डायरेक्टली दिखा देता हूँ। तो चलिए चलता हूँ अब सीधे पीछे की ओर। तो चलो कार स्टार्ट हो चुकी है। अब देख लो इसकी डिस्प्ले क्लस्टर डिज़ाइन मतलब कितनी अच्छी तरह से बनाई गई है, बिल्कुल स्पोर्ट्स वाली क्लस्टर डिज़ाइन आपको मिल जाती है। तो यहाँ पे देख सकते हो पीछे की ओर कुछ इस तरह का लुक वगैरह मिल जाता है। लाइट्स वगैरह कितनी अच्छी दिखती है पीछे से। तो चलो बूट को ओपन कर ले, exhaust वगैरह आप देख ही सकते हो पीछे की ओर। तो बूट की बात करें तो बूट आपको 311 लीटर की मिलती है और पीछे भी एक बोस का आपको स्पीकर मिल जाता है और यहाँ पे आपको अपना स्पेयर व्हील मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर। बाकी व्हील प्लेट वगैरह सारी की सारी चीज़ें दे दी गई है इस गाड़ी के अंदर। बाकी बहुत ही प्रीमियम तरीके से बनाई गई ये गाड़ी है, जो अगर आप लेना चाहो, ए ट्वेंटी लवर्स हो और उसमें भी आपको एन लाइन चाहिए तो इस तरह की कुछ गाड़ी आपको मिल जाती है। बहुत ही अच्छी बनाई गई sports car है। ऐसे वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.